हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे फिनोटेक्स केमिकल इस स्टॉक के बारे में, जिसके अंदर दोस्तों बहुत ही बड़े यहाँ पर आप सभी को धमाके की तैयारी कंपनी की देखने को मिलेगी, क्योंकि कंपनी ने आज दोस्तों क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस किए। उसी के साथ कंपनी आप सभी के लिए दोस्तों एक बड़ा डिविडेंड भी अनाउंस कर चुकी है और कंपनी में स्पेशल अनाउंसमेंट भी देखने को मिले हैं, जिसका इम्पैक्ट हम सभी को फिनोटेक्स केमिकल इस कंपनी के ऊपर देखने को मिलेगा। फिनोटेक्स केमिकल इस कंपनी के अंदर जो ब्राइट फ्यूचर है दोस्तों, उसके बारे में बात करेंगे और इस स्टॉक को क्यों स्टडी करना चाहिए उसके पीछे के मैं आपको रीज़न भी बताऊंगा। पहले यहाँ पर हम कंपनी के जो अनाउंसमेंट है उससे रिलेटेड डिस्कस करेंगे। फिनोटेक्स जो केमिकल कंपनी है उसके जो बोर्ड मीटिंग के अंदर हमें फर्स्ट अनाउंसमेंट देखने को मिला स्टैंडअलोन एंड कंसोलिडेटेड रिजल्ट का, और उसके बाद में कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया जो कि दोस्तों 60% और जो यहाँ पर रुपीज़ में देखेंगे 1.20 रुपीज़ यानी कि लगभग एक रुपये बीस पैसे का आपको डिविडेंड मिलेगा और रिकॉर्ड डेट रहेगी 26 फरवरी 2024। उससे पहले जो भी लोग खरीदेंगे उन सभी को दोस्तों कंपनी के डिविडेंड का फ़ायदा मिलेगा। अभी जो कुछ स्पेशल अनाउंसमेंट है मैं उसके बारे में आगे आपको बताऊंगा। उससे पहले हम कंपनी के रिजल्ट को स्टडी करेंगे। पहले स्टैंडर्ड रिजल्ट मैं आपको बताऊंगा। सभी फिगर्स दोस्तों इन लैक्स में है। कंपनी पिछले साल कमा रही थी इनकम दिसंबर 2022 के अंदर, वो था दोस्तों यहाँ पर 6,882 लैक्स का, जो दिसंबर 2023 में हो चुका है 11,215 लैक्स का। तो आप ग्रोथ देख लीजिए कितनी सुप्रीम क्वालिटी की ईयरली बेसिस पर है इनकम में। एंड क्वार्टरली आल्सो 11,204 से कंपनी का जो यहाँ पर इनकम बढ़कर 11,215 हो चुका है। यानी क्वार्टरली बेसिस पर कोई बड़ी इंप्रूवमेंट नहीं है, ना कोई बड़ी गिरावट, बट दोस्तों यहाँ पर ईयरली बेसिस पर बहुत ही बड़ी इंप्रूवमेंट कंपनी ने इनकम में दिखाई है स्टैंडअलोन फिनोटेक्स केमिकल के रिजल्ट में। अब यहाँ पर हम कंपनी के नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, जो कंपनी ने सभी के होश उड़ाने वाला प्रेजेंट किया। पिछले साल कंपनी दोस्तों यहाँ पर कमा रही थी 1360 लैक्स का नेट प्रॉफिट, जो बढ़कर 2000।
773 लैक्स का हो गया, यानी कि डबल प्रॉफिट यहाँ पर कर कर दिखाया ईयरली बेसिस पर। एंड अगर आप क्वार्टरली देखेंगे 2740 जो यहाँ पर कंपनी का नेट आप सभी को प्रॉफिट देखने को मिला लैक्स में, वो थोड़ा बढ़कर 2773 हो चुका है। यानी कंपनी के रिजल्ट बहुत ही अच्छे हम सभी को ईयरली बेसिस पर देखने को मिले हैं। क्वार्टरली बेसिस पर थोड़ा माइनर सा चेंज दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और फिनोटेक्स केमिकल के कंसोलिडेटेड रिजल्ट को देखेंगे। कंसोलिडेटेड रिजल्ट में अल्सो आपको काफ़ी कुछ चेंज देखने को मिलेगा, जैसे कि ईयरली बेसिस पर इनकम में यहाँ पर भी 11,102 लैक्स से बढ़कर 14,338 हो चुका है इनकम, यानी बड़ा जंप कंपनी ने इनकम को ग्रो करने में दिखाया ईयरली बेसिस पर, बट क्वार्टरली उतना कुछ खास नहीं है। 14,908 लाख से कंपनी का जो इनकम है घटकर 14,338 हो चुका है। तो इनकम में कोई बड़ा चेंज क्वार्टरली बेसिस पर नहीं, बट ईयरली बेसिस पर जो दिसंबर 2022 एंड दिसंबर 2023 के रिजल्ट में हमें दिखाई दे रहा है ईयरली बेसिस पर। अब आगे बढ़ते हैं और कंपनी का कंसोलिडेटेड बेसिस पर नेट प्रॉफिट चेक करते हैं। नेट प्रॉफिट इंप्रूवमेंट में बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। पिछले साल 2247 से नेट प्रॉफिट बढ़कर 3292 हो चुका है। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट आप देख सकते दोस्तों कितना तेज़ी से बढ़ा है ईयरली बेसिस पर। एंड क्वार्टरली देखिए 3149 लाख से जो यहाँ पर आपको नेट प्रॉफिट बढ़कर देखने को मिलेगा 3292, यानी कि आप प्रॉफिट को अगर यहाँ पर समझेंगे तो बिल्कुल कंसोलिडेट का रहने दो या स्टैंडर्ड का, फिनोटेक्स केमिकल का आपको क्वार्टरली जो ईयरली कंपैरिजन है, जैसे पिछले साल दिसंबर 2022 का क्वार्टर का जो दिसंबर का नेट प्रॉफिट था वो और इस क्वार्टर का दिसंबर 2023 का अगर हम कंपेयर करें तो देखने को मिला है कि कंपनी के रिजल्ट अच्छे रहे। बट दोस्तों ये जो क्वार्टर टू के और क्वार्टर थ्री के जो अभी के रिजल्ट है उसको कंपेयर करें तो उतना खास इंप्रूवमेंट नहीं है यहाँ पर। तो अभी स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे। आप यहाँ पर दोस्तों फिनोटेक्स केमिकल का शेयर देख सकते हैं, 394 यानी कि लगभग 400 पर चल रहा है और इस स्टॉक के अंदर पिछले पाँच दिनों में 20 परसेंट की तेज़ी आ गई।
और इस स्टॉक के अगर आप एक साल के रिटर्न्स को देखेंगे तो बहुत कुछ ग्रोथ इसके अंदर देखने को नहीं मिली, क्योंकि ये स्मॉल कैप का स्टॉक है। और एक साल में तो दोस्तों स्मॉल कैप के स्टॉक में तो बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिली हमें, बट इस स्टॉक ने कोई और बड़ी इंप्रूवमेंट नहीं दिखाई। बट पाँच सालों में सभी के दोस्तों होश उड़ा दिए हैं। कंपनी का ब्राइट फ्यूचर तो दिखाई देता है। अभी यहाँ पर बात ये आती है दोस्तों कि ये केमिकल का स्टॉक है, तो केमिकल में इसके पास एडवांटेज बहुत है, बट बात क्या है, पूरा सेक्टर थोड़ा स्लो चल रहा है ना, तो ये भी शेयर वैसे ही स्लो चल रहा है। नहीं तो इसके अंदर पोटेंशियल बहुत अच्छा है और ये कंपनी बड़े यहाँ पर स्पेशल केमिकल के बिजनेस में काम करती है। और आप यहाँ पर देख सकते हो जो डेली लाइफ में सभी जो चीज़ें लगती है उन सभी को ये कंपनी प्रोवाइड करती है। 1979 से कंपनी फिनोटेक्स केमिकल वर्क कर रही है इस बिजनेस में। ये यहाँ पर special chemicals, textile, construction, water treatment, fertiliser, leather, paint industry सभी के लिए केमिकल्स बड़े क्वांटिटी में कंपनी प्रोवाइड करती है। मार्केट क्या 4389 करोड़ का, पी रेशियो देखिए दोस्तों यहाँ पर 41 का, और इसका यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी और return on capital employed both are figures अच्छे हैं। एंड सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है कि कंपनी बहुत अच्छे से प्रॉफिट जनरेट करती है। अगर आप इसका पिछले, जैसे कि मैं पिछले आपको 4-5 साल का भी ट्रैक रिकॉर्ड दिखा दूं नेट प्रॉफिट का, तो आप देख सकते हो कि हर वक्त कंपनी के नेट प्रॉफिट में ईयरली बेसिस पर इंप्रूवमेंट है। और अभी के क्वार्टरली रिजल्ट तो मैंने आपको बता दिए। और कंपनी के आप बिजनेस को और स्टडी करना चाहते हो तो बिल्कुल आप पढ़ सकते हैं। बिजनेस सेगमेंट में टेक्सटाइल केमिकल सेगमेंट आता है, क्लीन एंड हाइजीनिक सेगमेंट आता है, और भी बहुत से प्रोडक्ट इनके पास है। और इसके पास क्लाइंट भी आप पढ़ सकते हो, रेमंड जैसी कंपनी, विमल, ओनली विमल जैसी कंपनी, या यहाँ पर दूसरे और भी बड़े कंपनीज आपको देखने को मिलेंगे जो टेक्सटाइल और अदर सेक्टर से है। और कंपनी अलग-अलग देशों में बिजनेस करती है, 70 देशों में बिजनेस फैला हुआ है। और आप इस कंपनी को और अच्छे से स्टडी कर सकते हैं निवेश से रिलेटेड। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि इसके अंदर इंडिया के बड़े से बड़े निवेशक का भी स्टेक इसके अंदर देखने को मिलेगा। और आप पढ़ सकते हैं आशीष कचोलिया जी। आशीष कचोलिया जी के पास 2.83% स्टेक इस कंपनी का है। और ये कंपनी दोस्तों जो अभी तेज़ी आएगी मार्केट में उसमें और भी इन्वॉल्व नहीं हुई है। इसका इन्वॉल्व होना आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जब ये स्टॉक तेज़ी दिखाता है तो बहुत ज़बरदस्त रिटर्न जनरेट करता है। डीआईएस के पास अभी भी बहुत अच्छा स्टेक है, प्रमोटर का स्टेक कोई कम नहीं हुआ, कॉन्फिडेंस वो यहाँ पर बता रहे हैं और देखने को भी मिल रहा है कंपनी में कितना अच्छा है। अभी आपको लगता होगा कि सर स्पेशल अनाउंसमेंट आपने बताया नहीं, तो दोस्तों इस कंपनी ने फंड रेजिंग का अनाउंसमेंट किया जिसका फ़ायदा यहाँ पर कंपनी अपने बिजनेस के इम्प्रूवमेंट के लिए लेना चाहती है। आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं, Ashish Kacholia portfolio stock, multibagger stock, Fineotex chemical declare fund raising, और ये तेरह फरवरी की डिटेल्स है और आज क्या है चौदह। तो आप देख रहे हो ना क्या यहाँ पर मीटिंग में अनाउंसमेंट हुआ और किस तरीके से फ़ायदा इस कंपनी को मिलेगा। तो फंड रेजिंग का अनाउंसमेंट एक कंपनी के लिए अच्छी बात होती है, जिसका फ़ायदा कंपनी यहाँ पर लेने की कोशिश में है। Thank you so much दोस्तों, I hope आप इस कंपनी को समझ रहे हो।